Hello guys, this is Sanjeev Kumar for ComTech Solution channel में मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एक्सेल में अगर हमारे पास कुछ डाटा होता है जिसमें से अगर हम इसमें से कुछ डाटा को हाइड कर दें और जो डाटा मुझे विजुअल हो रहा है यानी जो डाटा मुझे दिख रहा है उस डाटा को अगर कॉपी करके किसी दूसरे सेल के अंदर Paste करें तो वो जो अनहाइड डाटा है वो ना आए, बस जो डाटा विजुअल हो या जो डाटा दिख रहा हो वही डाटा केवल Paste हो, बाकी जो डाटा हाइड था वो डाटा यहाँ पे Paste ना हो। तो लोग क्या बोलते हैं कि कॉपी Paste कर लीजिए आ जाएगा। तो हमने भी वही ट्रिक अपनाया तो पता चला कि जो डाटा हाइड था वो भी और जो डाटा दिख रहा था वो भी, दोनों एक साथ Paste हो गया और वो सारा का सारा डाटा मुझे दिखने लगा। तो मैं एक आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप जो डाटा हाइड है वो डिस्प्ले नहीं होगा, पर जो डाटा आपका डिस्प्ले था वो डाटा आपको यहाँ पे Paste होके दिखाएगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको नॉर्मली तरीके से अगर मानिए मेरे पास डाटा है, इसमें से हम कुछ डाटा को हाइड कर देते हैं। जैसे मानिए हमने दूसरे नंबर के डाटा को, चौथे नंबर डाटा को और छठवें नंबर यानी सिक्स नंबर डाटा को हमने सेलेक्ट करके इसको हाइड कर दिया। ठीक है, अब मेरे पास यहाँ पे तीन रिकॉर्ड दिख रहा है, तो हमने इन सबको सेलेक्ट किया और जो कहा गया था कि कॉपी Paste कर लीजिएगा नहीं आएगा, तो हमने भी इसको कंट्रोल सी प्रेस किया और दूसरे जगह इसको Paste कर दिया। तो यहाँ देखिए जो मेरे पास सारा डाटा था वो सभी के सभी डाटा यहाँ पे डिस्प्ले हो गए, पर मैं चाह रहा था कि वो डाटा आए जो डिस्प्ले है और जो डाटा ना आए जो हाइड है। तो हमें क्या करना है, तो हमें कुछ नहीं करना है, हम सबसे पहले जिस डाटा को हाइड करना है उस डाटा को सिलेक्ट करके हाइड कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ से वो डाटा मेरा गायब हो जाएगा। उसके बाद हम पूरे टेबल को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद कीबोर्ड से अल्ट और कोलन प्रेस कर देंगे तो ये सारे के सारा डाटा मेरा सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे कंट्रोल सी करिए और जहाँ पे आपको Paste करना है वहाँ पे कंट्रोल भी कर दीजिए। तो अब देखिए आपका जो डाटा यहाँ पे डिस्प्ले था वही डाटा आपका यहाँ पे Paste हुआ है, जो डाटा हाइड था वो Paste नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आप अनहाइड डाटा को और जो शो डाटा है उसको आप Paste कर सकते हैं और जो अनहाइड डाटा है वो आपका Paste नहीं होगा। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा और कमेंट करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।